नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं 30 बाई 40 का बहुत ही शानदार घर का नक्शा। ईस्ट फेसिंग ये home plan रहेगा, यानी कि पूर्व दिशा का ये घर है। बहुत ही प्यारा नक्शा रहेगा, तो पूरे प्लान को आप ध्यान से समझिए। काफ़ी लोगों के 30 बाई 40 के प्लॉट होते हैं, हज़ार या 1200 स्क्वायर फीट के मोस्टली प्लॉट मिलते हैं। तो आज का ये प्लॉट बहुत शानदार होगा और पूरा प्लान भी बहुत शानदार रहेगा। तो सबसे पहले देखिए, प्लान को समझने से पहले दिशाओं का समझ लीजिए, कौन सी दिशा किस तरफ है और हमने कैसे नक्शा रेडी किया है, क्योंकि वास्तु के अनुसार जो नक्शे होते हैं वो आपको अच्छे से समझने होते हैं, तभी आप एक परफेक्ट घर बना पाते हैं। सबसे पहले देखिए, आगे इसके पूरब दिशा रोड जा रही है, यानी कि ईस्ट फेसिंग home plan है। साउथ में इधर आपके साउथ है, दक्षिण दिशा है, इस साइड में अदर प्रॉपर्टी है, यानी कि इधर आपके कोई भी खिड़की दरवाजा नहीं रहेगा, दूसरों का मकान है। पीछे भी आपके पश्चिम दिशा है, वेस्ट है, इधर भी अदर प्रॉपर्टी है, कोई खिड़की दरवाजा इधर भी नहीं रख सकते। इधर आपके नॉर्थ है, उत्तर दिशा है, इधर भी आप कोई खिड़की दरवाजा नहीं रख सकते, यानी कि सिर्फ आपका फ्रंट ओपन है, सिर्फ आप आगे अपनी खिड़की दरवाजे रख सकते हैं। अपना कोई भी आपको दरवाजा रखना है, विंडो रखनी है, वेंटिलेशन सिर्फ आगे कर सकते हैं। तो अब प्लान को समझिए। प्लाट आपका इस कॉर्नर से यहाँ तक 30 फीट चौड़ा है और इस कॉर्नर से यहाँ तक भी 30 फीट चौड़ाई है। प्लाट की लंबाई यहाँ से लेकर यहाँ तक 40 फीट है और यहाँ से लेकर यहाँ तक 40 फीट है। तो अपना 30 बाई 40 का ये प्लॉट हो गया। तो 1200 स्क्वायर फीट का आपका टोटल ये प्लॉट होगा। अब तीनों साइड अदर प्रॉपर्टी होने के कारण सबसे पहले जो खास बात है वो समझिए, तीनों साइड दूसरों की प्रॉपर्टी होने के कारण हमने वेंटिलेशन के लिए देखिए यहाँ से लेकर ये पूरा, यहाँ से लेकर आप जो ये ग्रीन एरिया देख रहे हैं, ये पूरा हमने ओपन छोड़ा है, यानी कि खुला छोड़ दी है एक पूरी गैलरी घर के चारों तरफ, ताकि हमारी खिड़की दरवाजे निकल सकें। क्योंकि एक चीज़ का विशेष ध्यान रखें आप जब भी घर बना रहे हो या आपका घर बना हुआ हो या बन रहा हो, कि फर्स्ट तो आपके घर का नक्शा वास्तु के अनुसार ही होना चाहिए। सेकंड, आपके घर का वेंटिलेशन यानी कि खिड़की दरवाजे सुचारू रूप से खुलने चाहिए, तभी आपके घर में पॉजिटिव एनर्जी आती है और तभी कमरे रूम वगैरह का अच्छे से वेंटिलेशन हो पाता है। अगर घर छोटा है तो उसके अकॉर्डिंग प्लान बनवाइए, एक ही कमरा बनवाइए, मगर वास्तु और वेंटिलेशन को सुचारू रूप से एडजस्ट करके चलिए, क्योंकि घर बार-बार नहीं बनता है। जीवन में मोस्टली लोग 99% लोग एक ही बार घर बना पाते हैं और बहुत से तो बना भी नहीं पाते हैं। तो सबसे पहले देखिए, घर का मेन दरवाजे की हम बात करते हैं तो वास्तु अनुसार होने के कारण यहाँ पर हमारा मेन दरवाजा लगेगा, जिसको हम मेन गेट बोलते हैं। एंटर करेंगे अंदर तो आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको गाड़ी खड़ी करके हमने दिखा रखी है। आपकी ये 11 फीट 7 इंच बाय 11 फीट 3 इंच की पार्किंग दी गई है। छोटी फोर व्हीलर गाड़ी, बाइक, स्कूटी वगैरह आराम से आ जाएगी। ये पूरा आपके उत्तर दिशा में ओपन है, तो काफ़ी सुंदर लगेगा घर अंदर से भी।
अब देखिए आपके इस साइड में इस दीवार के ठीक पास में हमने स्पेस छोड़ा है, उसके बाद में सीढ़ी दी है वास्तु के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर आपकी सीढ़ी रहेगी। इन फ्यूचर अगर नीचे का पोर्शन आप किराए पर दे रहे हैं या आपके भाई के लिए छोड़ रहे हैं, ऊपर आप खुद बना रहे हैं, तो सीढ़ी बाहर काफ़ी अच्छी रहती है, व्यवस्थित ढंग से आपके घर का कार्य चलता है। ये आपकी सीढ़ियाँ हैं। सीढ़ी के बाद में देखिए यहाँ पर आपका मेन दरवाज़ा, जिसको हम मेन डोर या चौखट भी बोलते हैं, वो लगेगा। अंदर एंटर करेंगे तो ये आपके गेस्ट के बैठने का आपका ड्राइंग एरिया रहेगा पूरा। सोफे वगैरह यहाँ पर आपके आराम से सेट हो जाएंगे। चाय की जो टेबल है वो यहाँ पर सेट हो जाएगी और यहाँ पर आपका पूजा घर बनेगा। यहाँ पर आप ओपन पूजा घर सुंदर से मार्बल और लकड़ी के आते हैं मार्केट में, तो उनको आप लगाएं, काफ़ी सुंदर लगेगा। ईशान कॉर्नर में एक खिड़की आपके इस साइड में ओपन हो जाएगी आपके ओपन एरिया में उत्तर की तरफ, ताकि आपका जो ड्राइंग एरिया रहेगा अच्छा वेंटिलेशन रहे और पूरा आपके आंगन का भी वेंटिलेशन रहे। अब ड्राइंग एरिया से इधर एंटर करते हैं तो आप देख रहे हैं ये पूरा आपका इस कॉर्नर से लेकर यहाँ तक ड्राइंग एरिया सहित यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा एरिया ओपन दिया गया है वास्तु के अकॉर्डिंग। ये 11 फीट 7 इंच बाई 12 फीट का लिविंग एरिया पूरा है, यानी कि घर का हॉल है। उसके बाद में आप देखेंगे कि इस साइड में आपका ओपन किचन दिया गया है, यानी कि खुला किचन, बट ये वास्तु के अकॉर्डिंग रखा गया है। आपका अग्नि जो कॉर्नर है वो बढ़ नहीं रहा है। 12 फीट 8 इंच बाई 7 फीट का है। 12 फीट 8 इंच यहाँ से लेकर यहाँ तक इसकी चौड़ाई है और 7 फीट इसकी यहाँ से लेकर यहाँ तक लंबाई है। यहाँ पर आपका ग्लास का या आप लकड़ी का पार्टीशन लगा सकते हैं। सुंदर सा आपका किचन बनेगा। एक बड़ी विंडो आपके सीढ़ियों के नीचे हॉल में ओपन हो जाएगी। चाहें तो आप एक पार्किंग में छोटी विंडो भी दे सकते हैं। तो ये आपका ओपन किचन हो गया। किचन के बाद में बात आती है बर्तन वगैरह धोने की, कि ओपन किचन है तो वो काफ़ी आपकी प्रॉब्लम्स रहती है। तो उसके लिए देखिए यहाँ पर एक दरवाज़ा दिया गया है और ये जो पीछे स्पेस है इसके अंदर 4 फीट की चौड़ाई ली गई है और यहाँ से लेकर यहाँ तक 8 फीट 3 इंच की लंबाई है, वाश एरिया दे दिया गया। आप बर्तन वगैरह आराम से यहाँ पर धो सकते हैं। फिर आप देखिए इस दरवाजे के से ठीक इधर आप आएंगे, एंटर करेंगे आपने हॉल में, तो ये डाइनिंग एरिया है। 10 फीट 6 इंच की चौड़ाई है, 8 फीट की लंबाई है। इस कॉर्नर से यहाँ तक 8 फीट की आपकी लंबाई रहेगी। तो ये आपका डाइनिंग एरिया यानी कि खाना खाने की जो टेबल लगती है वो आपकी डाइनिंग एरिया उसको बोलते हैं, तो वो यहाँ पर सेट हो जाएगी। फिर बात करते हैं इधर से, तो आप देखिए यहाँ पर आपका कॉमन टॉयलेट दिया गया है, टॉयलेट बाथरूम 7 फीट 8 इंच इसकी लंबाई है, 4 फीट चौड़ाई। तो आप समझ सकते हैं इतना स्पेस कॉमन लेट बाथ के लिए काफ़ी होता है। वेंटिलेशन आपका अच्छे से यहाँ पर एक येलो विंडो है, आप देख रहे हैं, वेंटिलेशन पीछे के ओपन एरिया में हो जाएगी। अब देखिए एक चीज़ ध्यान रखिए, अगर आप प्लान वास्तु के अकॉर्डिंग नहीं बनवाते और अगर वेंटिलेशन का ध्यान नहीं रखते तो टॉयलेट बाथरूम की, किचन की, रूम की आप खिड़कियां कहाँ खोलते और घर में आपके लाखों रुपए लगते हैं, आपको भी पता है, और बिना वास्तु और बिना आप वेंटिलेशन के वर्क करते तो वो आपके सुटेबल नहीं रहता।
तो यहाँ पर आपका कॉमन लेट बाथ हो गया। इसके ठीक सामने एक दरवाज़ा है और यहाँ पर इस कॉर्नर से लेकर यहाँ तक और यहाँ से लेकर यहाँ तक ये रूम दिया गया है, कमरा, जिसकी एक खिड़की आपके उत्तर की तरफ खुल रही है। रूम के साइज की बात करते तो 11 फीट 7 इंच और बाई आपके 10 फीट 3 इंच का ये आपका कमरा रहेगा। काफ़ी स्पेस में बड़ा सारा कमरा हो जाएगा। कॉमन जो कमरे का साइज होता है वो यही होता है, 10 बाई 11, 11 बाई 12, यही साइज होता है और यही सुंदर लगता है। अब देखिए आंगन के ठीक सामने इधर एंटर करेंगे तो यह तो आपका फर्स्ट रूम हो गया और ये सेकंड बड़ा मास्टर बेडरूम हो गया है। ये 12 फीट 7 इंच यानी कि 12 फीट 7 इंच चौड़ाई है और 10 फीट 10 इंच लंबाई में बड़ा बेडरूम है। यहाँ पर आपका बड़ी विंडो इसकी इस साइड में जो ओपन एरिया है साउथ में, उधर आपकी ओपन हो जाएगी। एक विंडो आपके इस दरवाजे के ठीक सामने इस रूम की एक विंडो आपके वेस्ट साइड में ओपन हो जाएगी, तो अच्छे से वेंटिलेशन हो जाएगा। अब देखिए इस रूम से आप इधर एंटर करते हैं तो मास्टर बेडरूम है, तो यहाँ पर ड्रेस चेंज करने के लिए यहाँ पर स्पेस रखा गया है चार बाई चार का, और यहाँ पर आपका दरवाजा लगेगा। यहाँ पर आपका कॉमन आपका अटैच लेट बाथ दिया गया है। अटैच लेट बाथ 7 फीट 11 इंच बाई 4 फीट का अटैच लेट बाथ दिया गया है, ताकि आपके काफ़ी स्पेस का यूज हो सके और अच्छे से आपका घर का मैनेजमेंट बैठ सके। तो ये आपके दो रूम है, मास्टर बेडरूम ये दे दिया गया है और आपका, आपका कॉमन बेडरूम ये दे दिया गया है। वैसे आपके कोई भी लिविंग एरिया और हॉल बड़ा होता है तो ये भी काफ़ी आपके यूज़फुल रहता है कोई भी फेस्टिवल में या कुछ भी, क्योंकि घर का मोस्टली समय आपका आंगन में ही गुजरता है। तो देखिए कितना सुंदर आपको देखने में इतना प्यारा प्लान लग रहा है, तो आप खुद सोचिए घर बनेगा तो कितना अच्छा बनेगा। तो ये बेस्ट प्लान है 30 बाई 40 के लिए। अगर ऐसे प्लान आपको और देखने हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो के नीचे जस्ट यहाँ पर इधर आप देखेंगे तो सब्सक्राइब का बटन होता है, उस पर क्लिक करेंगे तो अगले वीडियो सबसे पहले आपके पास आएंगे। अगर आप वास्तु के अनुसार हमसे नक्शे बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप पर आप मेसेज कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।